Hello friends, good morning, welcome back to my YouTube channel khipal Arts. आज हम बनाएंगे एक ईगल। सबसे पहले हम इसको pencil से ड्रॉ करेंगे। ये वीडियो का फर्स्ट पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में, पहले भाग में हम ईगल Kaise pencil से ड्रॉ करना है वो आपको सिखाएंगे, और जो वीडियो का सेकंड पार्ट होगा उसमें हम आपको सिखाएंगे कि इसको पेंट Kaise करना है। तो आप अच्छे से इसको सीखना कि सबसे पहले ये pencil से Kaise ड्रॉ होगा। ध्यान से वीडियो सामने रख के आप साथ-साथ में ड्रॉ करके देखना, बिल्कुल इजी है। अगर आप ध्यान से इसको वीडियो देख देख के ड्रॉ करेंगे तो आप अच्छे से बहुत इजीली आप इसको ड्रॉ कर लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। और वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक आप एक बार चाहे दो बार या तीन बार देखना, तब आपको अच्छी तरह से समझ आ जाएगा कि ये Kaise ड्रॉ किया गया है। शीट का साइज़ है ए फोर शीट साइज है ये, और pencil आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। वैसे मैंने अप्सरा की pencil यूज़ की है फोर बी, आप कोई भी कर लो, pencil का इसमें कोई मैटर नहीं है इतना। तो वीडियो का ये फर्स्ट पार्ट है, इसमें हम इसको ड्रॉ करेंगे अच्छी तरह से। कोई भी painting बनानी इतनी डिफ़िकल्ट नहीं होती, आप बनाने की ट्राई करो। कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट्स करके मुझे अपनी प्रॉब्लम बता सकते हो और हम आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई करेंगे और आपकी प्रॉब्लम का सलूशन आपको बताएंगे। अच्छे से वीडियो देख देख के आप इसको अच्छी तरह से ड्रॉ कीजिए। आज हम हमने ये वीडियो जो अपलोड की है यूट्यूब पे, हमारा जो चैनल है khipal Arts, ये फर्स्ट पार्ट है जो आज अपलोड किया है। इसका जो सेकंड पार्ट है जिसमें हमने इसको पेंट Kaise करना है उसके बारे में जानकारी दी है, वो हम कल अपलोड करेंगे और आपके पास वो painting कल पहुंच जाएगी वीडियो। तो अच्छे से आप देखिए Kaise pencil से ड्रॉ हो रही है, स्टेप बाय स्टेप आप इसको देखना। वीडियो बार बार पॉज कर लेना अगर आप साथ साथ बनाओगे, ठीक है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।
pencil से पहले लाइट लाइट सा आप इसको ड्रॉ कीजिए। लाइट लाइट सा ड्रॉ करके जब आपको लगे कि बिल्कुल सही शेप में जो ईगल है वो बन गया है, तो उसके बाद आप pencil के साथ उसको डार्क कर दीजिए। अगर आपने पेंट भी करना है इसे दूसरी वीडियो को देख के, तो आप लाइट ही रहने दीजिए इसे, क्योंकि ज़्यादा डार्क pencil चलाएंगे तो, तो जो pencil का जो शेड होता है, कार्बन होता है, वो जो कलर होते हैं कलर में मिक्स हो जाते हैं और फिर जो कोई भी कलर है हम अप्लाई करेंगे जो उसकी एग्जैक्ट जो लुक होती है वो थोड़ा सा उसमें डलनेस आ जाती है। तो आप pencil को थोड़ा सा लाइट ही चलाइए अगर आपने कोई भी painting ड्रॉ करने के बाद उसको पेंट करना है। सारी वीडियो आप धीरे-धीरे देखना, आपको अच्छी तरह से समझ आ जाएगा कि pencil को Kaise चलाया गया और कौन सा पोर्शन Kaise बनाया गया है। और प्लीज़ एंड पे अपनी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा आप, ताकि हम जो भी नई नई पेंटिंग्स बनाएं वो आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएं। फ्यूचर में और भी अच्छी अच्छी पेंटिंग्स आपके पास आएगी, लेकिन उसके लिए सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा।